नमस्कार दोस्तों, देखिए मित्रों, जो नेक्स्ट टॉपिक हम एनसीईआरटी में पढ़ने वाले हैं वो सेवन चैप्टर है History का, जनजातियां, खानाबदोश और एक जगह बसे हुए समुदाय। तो आज हम ये पढ़ेंगे। और इससे पहले जो हमने लास्ट चैप्टर पढ़ा था, आपको ये बताना है कि हम्पी जो है, हम्पी नगर वर्तमान में किस स्टेट में है, किस राज्य में है, जो कि कभी किसी समय में एक महत्वपूर्ण नगर हुआ करता था। अब ये वर्तमान में किस स्टेट के अंतर्गत आता है ये स्थान। आगे पढ़ते हैं इसको। अध्याय दो, तीन और चार में आपने देखा कि किस प्रकार राज्यों का उत्थान और पतन हुआ। इस उठापटक के बीच ही कलाओं, दस्तकारियों और उत्पादक गतिविधियों की नई किस्में शहरों और गांवों में फल फूल रही थी। एक लंबे अंतराल में कई महत्वपूर्ण राजनीतिक, सामाजिक और आर्थिक परिवर्तन हुए, लेकिन सामाजिक परिवर्तन हर जगह एक समान नहीं थे, क्योंकि अलग-अलग किस्म के समाज अलग-अलग तरीकों से विकसित हुए। तो ऐसा कैसे और क्यों हुआ, यह समझना महत्वपूर्ण है। तो यह कह रहा है कि जो शुरू के चैप्टर हैं इनमें आपने देखा कि किस प्रकार कई राज्यों का उत्थान होता है, पतन होता है, और इसके साथ ही कलाएं, दस्तकारियां, उत्पादक गतिविधियों की नई किस्में शहरों गांवों में फल फूल रही थी। कई परिवर्तन होते हैं एक लंबे अंतराल में, राजनीतिक परिवर्तन होते हैं, वो ढांचा बदलता है, सामाजिक ढांचा बदलता है, आर्थिक ढांचा बदलता है। लेकिन ये जो परिवर्तन हो रहे थे ये हर जगह समान नहीं थे। तो अलग-अलग किस्म के जो समाज है उनमें अलग-अलग तरीकों से विकसित हुआ, विकास हुआ। तो ये कैसे हुआ? इस उपमहाद्वीप के बड़े हिस्से में समाज वर्ण के नियमानुसार पहले से ही विभाजित था। ब्राह्मणों द्वारा सुझाए गए नियम बड़े-बड़े राज्यों के राजाओं द्वारा स्वीकार किए गए थे। इससे ऊंच नीच, अमीर गरीब के बीच फासला बढ़ा। दिल्ली के सुल्तानों और मुगलों के काल में श्रेणीबद्ध समाज ज्यादा जटिल हो गया। तो उस समय समाज के बड़े हिस्से पर जो है वो कौन सा एक सिस्टम था, वर्ण वाला ही था, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। तो मेनली इन चार वर्गों के अंदर एक समाज विभक्त था। तो ब्राह्मणों द्वारा जो सुझाए गए नियम थे बड़े-बड़े राजा स्वीकार करते थे, और जो एक ऊंच नीच और अमीर गरीब का फासला जो है वो लगातार बढ़ता गया। जैसे सुल्तानों और मुगलों के काल में कई श्रेणियां होती थी समाज की। बड़े शहरों से परे जनजातीय समाज, अलबत्ता दूसरे तरह के समाज भी उस समय मौजूद थे। उपमहाद्वीप के कई समाज ब्राह्मणों द्वारा सुझाए गए सामाजिक नियमों और कर्मकांड को नहीं मानते थे और न ही वे कई असमान वर्गों में विभाजित थे। एक्स अक्सर ऐसे समाजों को जनजातियां कहा जाता रहा है।
तो यानी जो ना तो कोई सामाजिक नियम या जो कोई कर्मकांड थे ब्राह्मणों के द्वारा बताए हुए, ना तो उनको मानते थे और ना ही कोई उनमें कोई अलग अलग वर्ग थे, बस वो एक ही थे, एक ही उनका खुद का वर्ग था, वो था जनजाति, उनको हम जनजातियां कहते थे, जो बाहर के किसी नियम को या इस तरह के जो कर्मकांड है उनको नहीं मानते थे। प्रत्येक जनजाति के सदस्य नातेदारी के बंधन से जुड़े हुए होते थे। कई जनजातियां खेती में अपना जीविकोपार्जन करती थी। कुछ दूसरी जनजातियों के लोग शिकारी, संग्राहक और पशुपालक थे। प्राय वे अपने निवास स्थान के प्राकृतिक संसाधनों का पूरा पूरा इस्तेमाल करने के लिए इन गतिविधियों का मिलाजुला रूप अपनाते थे। कुछ जनजातियां खानाबदोश थी, एक स्थान से दूसरे स्थान पर जो घूमने वाली है खानाबदोश जातियां, जनजातियां। जनजाति समय संयुक्त रूप से भूमि और चारागाहों पर नियंत्रण रखते थे और अपने खुद के बनाए गए नियमों के आधार पर परिवार के बीच इनका बंटवारा करते थे। इस उपमहाद्वीप के विभिन्न हिस्सों में कई बड़ी बड़ी जनजातियां फली फूली। सामान्यतः ये जंगलों, पहाड़ों, रेगिस्तानों और दूसरी दुर्गम जगहों पर निवास करती थी। कभी कभी जाति विभाजन पर आधारित अधिक शक्तिशाली समाजों के साथ उनका टकराव होता था। कई मायनों में इन जनजातियों ने अपनी आजादी को बरकरार रखा और अपनी अलहदा संस्कृति को बचाया। तो अभी बेसिक सी चीजें हैं जनजातियों के बारे में। एक जगह से दूसरे जगह जाते रहते थे, स्थान बदलते थे, जंगलों से, पहाड़ों से, रेगिस्तानों से, दूसरी जो दुर्गम जगह है जहां सामान्य आदमी नहीं जा सकता, आने जाने में सही रास्ता नहीं हो, और कोई शक्तिशाली अगर कोई समाज होता था वहां पे तो उनसे उनका टकराव भी होता था। लेकिन जाति आधारित और जनजातीय समाज दोनों अपनी विविध किस्म की जरूरतों के लिए एक दूसरे पर निर्भर भी रहे। जो जाति आधारित समाज था और दूसरा जनजातीय समाज, तो कई बार अपनी आवश्यकताओं के लिए भी एक दूसरे पर निर्भर रहे। टकराव और निर्भरता के इस संबंध ने दोनों तरह के समाजों को धीरे धीरे बदलने का काम भी किया। टकराव भी था हितों को लेकर के, अधिकार को लेकर के, और आवश्यकताएं भी थी। जनजातीय लोग कौन थे? समकालीन इतिहासकार और मुसाफिरों ने जनजातियों के बारे में बहुत कम जानकारी दी है। कुछ अपवादों को छोड़ दें तो जनजातीय लोग भी लिखित दस्तावेज नहीं रखते थे, लेकिन समृद्ध रीति रिवाजों और वाचिक मौखिक परंपराओं का ही वे संरक्षण करते थे। मतलब जैसे मान लो ब्रिटेन का संविधान है, तो एक तरह से ब्रिटेन का संविधान भी ऐसा ही है, रीति रिवाज और जो परंपराएं हैं उन्हीं के आधार पर ही उनका पूरा संविधान चल रहा है।
ये परंपराएँ हर नई पीढ़ी को विरासत में मिलती थी। आज के इतिहासकार जनजातियों का इतिहास लिखने के लिए इन वाचिक परंपराओं को ही इस्तेमाल करने में लगे हैं। जनजातीय लोग भारत के लगभग हर क्षेत्र में पाए जाते थे। किसी भी एक जनजाति का इलाका और प्रभाव समय के साथ साथ बदलता रहता था। कुछ शक्तिशाली जनजातियों का बड़े इलाके पर नियंत्रण था। पंजाब में खोकर जनजाति तेरहवीं और चौदहवीं सदी के दौरान बहुत प्रभावशाली थी। यहाँ बाद में गखर लोग ज़्यादा महत्वपूर्ण हो गए। ये देखिए जो ये जनजाति है खोकर तो ये उस समय वो मोहम्मद गोरी के बारे में सुनते हो आप कि 1206 के अंदर ये जो ये जनजाति थी खोकर, इनका आक्रमण हो जाता है, कोई अटैक हो जाता है और उसमें मोहम्मद गोरी की मृत्यु हो जाती है 1206 में। तो ये वही खोकर थे पंजाब जनजाति के, पंजाब में। उनके मुखिया कमाल खान गखर को बादशाह अकबर ने मनसबदार बनाया था। कमाल खान गखर को किसने? अकबर ने मनसबदार बनाया। मुल्तान और सिंध में मुगलों द्वारा अधीन कर लिए जाने से पहले लंगा है और अरघून। ये कई जनजातियों के चित्र बताए गए हैं कौन कौन से कहाँ कहाँ हैं। अब जैसे राजस्थान को आप देख लीजिए, भील। अब भारत के स्तर पर देखेंगे तो भील एक महत्वपूर्ण जनजाति है। भाई इतने बड़े भारत के हालाँकि जनजातियाँ तो राजस्थान में और भी है, गरासिया भी है, कई जनजातियाँ हैं, लेकिन भारत के स्तर पर देखेंगे तो भील एक महत्वपूर्ण जनजाति है, राजस्थान की सबसे महत्वपूर्ण जनजाति में। ये गखर, अब ऊपर देखिए पंजाब में गखर, खोकर, इधर ये जंजुआ, लंगा है, बलूची, अरघून, समास, फिर ये जाटवास, कोली, इधर ये गुजरात की तरफ भील, कोली। कोली तो अपने यहाँ भी पाए जाते हैं राजस्थान में, लेकिन वो एक उतने कोई बड़े स्तर पर नहीं है। कोली, जाटवास, भील, कोली, ये काटकारिस, बेराद, कोरागा, ये कोयासर, ये बेगसर, खोंड, चेर, मुंडार। ये बिहार में आप पढ़ते हैं मुंडा का, मुंडा जनजाति, बिहार, झारखंड इस क्षेत्र की तरफ। संथाल, ये जब इतिहास वगैरह पढ़ते हैं आप तो उसमें हिस्ट्री के अंदर आती है, जो इनके विद्रोह हुए थे जनजातियों के, तो उसमें जैसे संथाल जनजाति है, मुंडा जनजाति है, इधर ये कोच, ये खासी, नागा, अहोम, काचरीस, तो ये कई जनजातियाँ हैं।
लोगों का प्रभु प्रभुत्व अत्यंत विस्तृत क्षेत्र पर था। उत्तर पश्चिम में एक और विशाल एवं शक्तिशाली जनजाति थी बलोच। ये लोग अलग अलग मुखिया वाले कई छोटे छोटे कुलों में बंटे हुए थे। पश्चिमी हिमालय में गड्डी गडरियों की जनजाति रहती थी। उपमहाद्वीप के सुदूर उत्तर पूर्वी भाग पर भी नागा, अहोम और कई दूसरी जनजातियों का पूरी तरह से प्रभुत्व था। कुल क्या होता है? परिवारों या घरों के एक ऐसे समूह को कुल कहते हैं जो एक ही पूर्वज की संतान होने का दावा करते हैं। जनजातीय संगठन प्राय नातेदारी या कुल संबंधी निष्ठा पर आधारित होते हैं। तो कुल क्या होता है कि एक ही पूर्वज की संतान होते हैं कि उनका कुल से संबंधित कौन कौन है, और जनजातीय संगठन जो होते हैं ये नातेदारी और जो कुल संबंधी निष्ठा है उस पर आधारित होते हैं। मौजूदा बिहार और झारखंड के कई इलाकों में बारहवीं सदी तक चेरो सरदार शाहियों का उदय हो चुका था। बादशाह अकबर के प्रसिद्ध सेनापति राजा मान सिंह ने पंद्रह सौ इक्यानवे में चेरो लोगों पर हमला किया और उन्हें परास्त किया। उन्हें लूटकर अच्छा खासा माल इकट्ठा किया गया, लेकिन वे पूरी तरह अधीन नहीं बनाए गए। औरंगज़ेब के समय में मुगल सेनाओं ने चेरों लोगों के कई किलों पर कब्जा किया और इस जनजाति को अपना अधीनस्थ बना लिया। इस क्षेत्र में रहने वाली महत्वपूर्ण जनजातियों में मुंडा और संथाल थे, यद्यपि वे उड़ीसा और बंगाल में भी रहते थे। कर्नाटक और महाराष्ट्र की पहाड़ियाँ कोली, बेराद और कई दूसरी जनजातियों के निवास स्थान थे। कोली लोग गुजरात के कई इलाकों में भी रहते थे। कुछ और दक्षिण में भी कोरागा, वेतर, मारवाड़ और दूसरी जनजातियों की विशाल आबादी थी। भीलों की बड़ी जनजाति पश्चिमी और मध्य भारत में भी फैली हुई थी। सोलहवीं सदी का अंत आते आते उनमें से एक कई एक जगह बसे हुए खेतिहर और यहाँ तक कि जमींदार भी बन चुके थे। तब भी भीलों के कई कुछ जो कुल है वो शिकारी संग्राहक बने हुए थे। तो समय के साथ साथ में जैसे कईयों में परिवर्तन भी हुआ, जो कुछ जनजातियाँ अब जमींदार एक एक जगह पर अधिकार था तो कई जमींदार बन गए। खाना बदोश और घुमंतु लोग कैसे रहते थे? खाना बदोश चरवाहे अपने जानवरों के साथ दूर दूर तक घूमते थे। उनका जीवन दूध और अन्य पशुचारी उत्पादों पर निर्भर था। वे खेतीहर गृहस्थों से अनाज, कपड़े और बर्तन और ऐसी ही। ये चित्र बताया गया है, रात में भी लोग हिरण का शिकार कर रहे हैं और ऊपर था चित्र दो में, और चित्र तीन जो है घुमंतु व्यापारियों की श्रृंखलाएँ भारत को बाहरी दुनिया से जोड़ती थी। यहाँ मेवा इकट्ठा करके उसे ऊंटों पर लादा जा रहा है। मध्य एशिया के व्यापारी ऐसी वस्तुएँ भारत लाते थे और बंजारे और अन्य व्यापारी उनको स्थानीय बाजारों तक पहुंचाते थे।
तो ये मेवे वगैरह इधर ये अफ़गानिस्तान की तरफ़ बहुत होते थे। तो उस टाइम क्या ऊँटों पे ला लाद के यहाँ लाते थे यहाँ जो फिर स्थानीय व्यापारी या अन्य व्यापारी और बंजारे जो हैं, उनको मार्केट तक पहुंचाते थे। चीज़ों के लिए ऊन, घी इत्यादि का विनिमय भी करते थे। कुछ खाना बदोश अपने जानवरों पर सामानों की ढुलाई का काम भी करते थे। एक जगह से दूसरी जगह आते जाते हुए सामानों की खरीद फरोख्त भी करते थे। बंजारा लोग सबसे महत्वपूर्ण व्यापारी खानाबदोश थे। उनका कारवा टांडा कहलाता था। जो बंजारे हैं तो ये सबसे महत्वपूर्ण व्यापारी जो है मतलब थे तो ख, ये ये वैसे थे खाना बदोश लेकिन एक जगह से दूसरे स्थान पर घूमते रहते थे, व्यापार भी करते रहते थे। एक स्थान से सामान लिया, दूसरे स्थान पहुँचा दिया, इधर से उधर कर दिया। तो वे बंजारे जो व्यापारी खानाबदोश होते थे, उनके कारवे को, उनके समूह को जो है, उनको हम कहते थे टांडा। सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी बंजारों का ही इस्तेमाल नगर के बाजारों तक अनाज की ढुलाई के लिए करते थे। अलाउद्दीन खिलजी की बाज़ार व्यवस्था तो आपने पढ़ी होगी, बहुत ज़बरदस्त बाज़ार व्यवस्था थी अलाउद्दीन की। अगर कोई व्यक्ति सामान से कम अगर तोलता था दुकानदार तो उतने सामान के बराबर जितना उसने कम तोला है, जैसे सौ ग्राम अगर कम तोला है तो सौ ग्राम उसके शरीर का मांस जो है वो कटवा दिया जाता था। बाज़ार व्यवस्था बहुत ज़बरदस्त थी अलाउद्दीन की। बादशाह जहांगीर ने अपने संस्मरणों में लिखा है कि बंजारे विभिन्न इलाकों से अपने बैलों पर अनाज ले जाकर शहरों में बेचते थे। सैन्य अभियानों के दौरान वे मुगल सेना के लिए खाद्यान्नों की ढुलाई का काम करते थे। किसी भी विशाल सेना के लिए एक लाख बैल अनाज ढोते होंगे। तो आप उस टाइम सोचिए, जब राजा एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाते थे, हम कहते हैं इसके पास बीस हज़ार सैनिक थे, पचास हज़ार सैनिक थे तो उनके साथ में बाकी भी तो जाती थी चीज़ें। अनाज इतने सारे सैनिक हैं, जैसे मान लीजिए पचास हज़ार सैनिक आज एक स्थान से दूसरे स्थान पर जा रहे हैं तो उनके लिए अनाज भी चलेगा साथ में। और भी कितनी चीज़ें हैं तो वो साथ में अनाज चलेगा, जो वो भोजन बनाने वाले लोग हैं, रसोइये वो चलेंगे। तो ये सामान ढोएँगे किस पे? अब ऐसा थोड़ी है कि जो घोड़े हैं उन पे सामान ढोएँगे। तो बैल है, ये बैल अनाज ढोने के काम आते थे। खाना बदोश और भ्रमणशील कोई भी देखिए आक्रमण कोई भी राजा अगर किसी दूसरे पर करता था तो वो आसान नहीं होता था, खास करके जब घेराबंदी करनी हो। तभी आप देखते हैं कि जैसे अकबर है, अलाउद्दीन खिलजी है, ये जैसे आक्रमण करते थे और किसी किले के बाहर अगर घेरा डाल के बैठ गए और दो चार महीने तक अगर सामने वाले ने सरेंडर नहीं किया तो इनकी भी दिक्कत होने लग जाती थी कि कैसे करके अब वापस भी जाना है और तो फिर कैसे करके या तो समझौता करो या फिर कोई छल, किसी ना किसी येन केन जो है वो किसी भी तरीके से जीत हासिल करना चाहते थे।
तो एक बहुत मुश्किल काम होता था। ये ये बैल तो एक उदाहरण है, कितने साजो सामान वगैरह साथ में लेकर के चलना पड़ता था। खाना बदोश और भ्रमणशील समूह है। खाना बदोश घुमंतु लोग होते थे, उनमें से कई पशु चारू पशुचारी होते हैं, जो अपनी रेवड़ और पशु वृंद के साथ एक चारागाह से दूसरे चारागाह घूमते रहते हैं। इसी तरह दस्तकार, फेरी वाले, नर्तक, गायक और अन्य तमाशबीन भ्रमणशील समूह अपना काम धंधा करते करते एक जगह से दूसरी जगह की यात्रा पर रहते हैं। खाना बदोश और भ्रमणशील समूह दोनों अक्सर उस जगह लौट कर आते हैं जहाँ उन्होंने पिछले साल दौरा किया था। ये तो छोटी छोटी चीजें हैं ये। अब ये सत्रहवीं सदी के आरंभ में भारत आने वाले एक अंग्रेज व्यापारी पीटर मंडी ने बाजारों का वर्णन किया, बंजारों का, कि सुबह हमारी मुलाकात बंजारों की एक टांडा से हुई। टांडा से टांडा से मतलब जो उनका कारवां था पूरा समूह, जिसमें चौदह हजार बैल थे। अभी जब एक कारवां पड़ा होगा तो आपको लगा होगा सौ पचास के आसपास लोग जाते होंगे। ये बंजारे लोग अपनी पूरी गृहस्थी, बीवी और बच्चे अपने साथ साथ लेकर चलते हैं। तो ये सारे पशु गेहूँ और चावल जैसे अनाजों से लदे हुए थे। एक टांडा में कई परिवार होते हैं, उनके जीने का तरीका उन बाहर वाहकों से मिलता जुलता है जो लगातार एक जगह से दूसरी जगह जाते रहते हैं। ये सत्रहवीं शताब्दी के आरंभ की बात है। गाय बैल उनके अपने होते हैं। कई बार वे सौदागरों के द्वारा भाड़े पर नियुक्त किए जाते हैं, लेकिन ज्यादातर वे खुद सौदागर होते हैं। अनाज जहाँ सस्ता उपलब्ध है वहाँ से वे खरीदते हैं और उस जगह ले जाते हैं जहाँ वह महँगा है। वहाँ से फिर ऐसी चीजें लाद लेते हैं जो किसी और जगह मुनाफे के साथ बेची जा सकती हों। टांडा में छह से सात सौ तक लोग हो सकते हैं। वे एक दिन में छह या सात मील से ज्यादा सफर नहीं करते, यहाँ तक कि ठंडे मौसम में भी। तो मतलब आराम से चलते थे। अपने गाय बैलों पर सामान्य सामान उतरने के बाद वे उन्हें चरने के लिए खुला छोड़ देते हैं, क्योंकि यहाँ जमीन पर्याप्त है और उन्हें रोकने वाला कोई नहीं है। तो ये एक अंग्रेज व्यापारी है पीटर मंडी, तो ये उस समय एक बंजारों के कारवां का वर्णन करता है। कई पशुचारी जनजातियाँ मवेशी और घोड़ों जैसे जानवरों को पालने पोसने और संपन्न लोगों के हाथ उन्हें बेचने का काम करती थी। छोटे मोटे फेरी वालों की विभिन्न जातियाँ भी एक दूसरे से दूसरे गाँव भ्रमण करती थी। ये लोग रस्सी, सरकंडे की चीजें, फूस की चटाई और मोटे बोरे जैसे माल बनाते और बेचते थे। कभी कभी भिक्षुक लोग भी घुमंतु सौदागरों का काम करते थे। नर्तकों, गायकों और अन्य तमाशबीनों की भी जातियाँ थी जो विभिन्न नगरों और गांवों में कमाई के लिए अपनी कला का प्रदर्शन करती थी। तो अब ये चीजें हैं जैसे, और ये कांस्य मगरमच्छ कुटिया, कौन जनजाति उड़ीसा, तो एक ये मगरमच्छ है कांस्य का बना हुआ।
तो कई ये क्या है, जैसे मान लीजिए जो कई पशुचारी जनजातियाँ जो होती थी, वो मवेशी यानी जो पालतू पशु होते थे, गाय, भैंस जैसे और घोड़े, तो इन जैसे जानवरों को पालने पोसने का काम करते और जो पैसे वाले थे उनको बेचते थे। ये बाकी जैसे रस्सी, ये सरकंडे की चीजें आज भी बेचते हैं कई। फिर है बदलता समाज, नई जातियाँ और श्रेणियाँ। जैसे जैसे अर्थव्यवस्था और समाज की जरूरतें बढ़ती गई, नए हुनर वाले लोगों की आवश्यकता पड़ी। वर्णों के भीतर छोटी छोटी जातियाँ उभरने लगी। उदाहरण के लिए ब्राह्मणों के बीच नई जातियाँ सामने आई। दूसरी और कई जनजातियों और सामाजिक समूह को जाति विभाजित समाज में शामिल कर लिया गया और उन्हें जातियों का दर्जा दे दिया गया। विशेषज्ञता प्राप्त शिल्पियों को सुनार, लोहार, बढ़ई और राजमिस्त्री को भी ब्राह्मणों द्वारा जातियों के रूप में मान्यता दे दी गई और अब वर्ण के बजाय जाति समाज के संगठन का आधार बनी। तो इस प्रकार से जैसे जिस व्यक्ति का जो जो पेशा था उसके पेशे के अकॉर्डिंग जो है उनको जातियों का ही नाम दे दिया गया। जैसे जो अलग अलग शिल्प, जैसे मान लीजिए सुनार था तो सुनार ही हो गए, लोहार हो गए, बढ़ई हो गए। तो ब्राह्मणों के सामने जो है ये नई जातियाँ आती है और वर्णों के भीतर छोटी छोटी जातियाँ उभरने लगी। वर्ण के बजाय अब जाति जो है वो समाज के संगठन का आधार बन गई। जाति पर विचार विमर्श। वर्तमान तमिलनाडु के तिरुचिरापल्ली तालुक में स्थित उइयाकोडन उदियार के बारहवीं सदी के अभिलेख में ब्राह्मणों की एक सभा के विचार विमर्श का वर्णन मिलता है। ये रथकारों, शाब्दिक अर्थ रथ बनाने वाले लोग की सामाजिक स्थिति पर विचार विमर्श कर रहे थे। उन्होंने इस जाति के कामकाज तय किए, जिनमें वास्तुकला, रथों और गाड़ियों का निर्माण, मंदिर द्वार बनाना, मूर्तियाँ स्थापित करना, बलि के लिए लकड़ियों से बने साज सामान तैयार करना, मंडप बनाना और राजा के लिए जेवर बनाना शामिल थे। तो ये जो रथकार हैं उनकी सामाजिक स्थिति पर ये विचार करते हैं और ये बारहवीं सदी के अभिलेख में ब्राह्मणों की एक सभा के विचार विमर्श का वर्णन मिलता है कि किस जाति के कामकाज तय किए गए। तो जैसे जो रथकार हैं तो उनके लिए एक काम तय किए गए एक जाति के तौर पर कि रथकारों का काम क्या-क्या रहेगा।
ग्यारहवीं और बारहवीं शताब्दी तक आते आते क्षत्रियों के बीच नए राजपूत गोत्रों की ताकत में काफ़ी इजाफा हुआ। वे हुण, चंदेल, चालुक्य और कुछ दूसरी वंश परंपराओं से आते थे। इनमें से कुछ पहले जनजातियों में आते थे और बाद में कई कुल राजपूत मान लिए गए। धीरे धीरे उन्होंने पुराने शासकों की जगह ले ली। विशेषतः कृषि वाले क्षेत्रों में यहाँ कई तरह के परिवर्तन हो रहे थे। शासकों ने शक्तिशाली राज्यों के निर्माण में अपनी संपदा का इस्तेमाल किया। शासकों के रूप में राजपूत गोत्रों के उदय के उदाहरण का जनजातीय लोगों ने अनुसरण किया। धीरे धीरे ब्राह्मणों के समर्थन में कई जनजातियाँ, समर्थन से कई जनजातियाँ जाति व्यवस्था का हिस्सा बन गई, लेकिन केवल प्रमुख जनजातीय परिवार ही शासक वर्ग में शामिल हो पाए। उनकी बहुसंख्यक आबादी समाज की छोटी जातियों में ही जगह बना पाई। दूसरी तरफ़ पंजाब, सिंध और उत्तरी पश्चिमी सरहद की प्रभुत्वशाली जनजातियों ने काफ़ी पहले इस्लाम को अपना लिया था। वे जाति व्यवस्था को नकारते रहे। सनातनी हिंदू धर्म के द्वारा प्रस्तावित गैर बराबरी वाली सामाजिक व्यवस्था इन इलाकों में बड़े पैमाने पर स्वीकार नहीं की गई। तो यहाँ देखिएगा, ये जो हिस्सा था, अब जैसे राजपूत गोत्रों का भी उदय होता है, कई कुल राजपूत मान लिए गए, ये जो समाज में कि कुछ पहले जनजातियों में आते थे, बाद में कई कुल इनमें से राजपूत मान लिए गए। और तो अब यहाँ देखिएगा, ये पंजाब सिंध की तरफ़ की जो मज़बूत शक्तिशाली जनजातियाँ थी, ये काफ़ी पहले इन्होंने इस्लाम को अपना लिया था। ये जाति व्यवस्था को नकारते रहे, इन्होंने स्वीकार इसको नहीं किया। ये जो सनातनी हिंदू धर्म के द्वारा प्रस्तावित गैर बराबरी वाली सामाजिक व्यवस्था मतलब उस समय जैसे ये था कि जैसे ब्राह्मण है तो उनको उच्च माना जाता था, कई जातियों को उच्च माना जाता था, कई जातियों को निम्न माना जाता था। तो ये जो गैर बराबरी थी, बराबरी अगर होती बिल्कुल तो निश्चित रूप से हो सकता है कि जनजातियाँ इस चीज़ को वो एक्सेप्ट भी कर लेते हैं। लेकिन ये जो गैर बराबरी वाली चीज़ थी तो वो मज़बूत जनजातियाँ थी। और जो मज़बूत होता है तो फिर वो आसानी से जो है वो किसी चीज़ को जो है वो स्वीकार नहीं करता जो उसको गलत लगे। तो इन्होंने जो मुस्लिम धर्म है उसको स्वीकार कर लिया कईयों ने काफ़ी पहले ही, और ये जो जाति व्यवस्था है ये उनको ये स्वीकार नहीं कर पाए। राज्यों की उत्पत्ति जनजातीय लोगों के बीच वे सामाजिक बदलाव से गहराई से संबंधित है। हमारे इतिहास के इस महत्वपूर्ण हिस्से के दो उदाहरण नीचे उल्लेखित हैं। तो ये एक गोंड महिला का चित्र है। स्थानांतरित कृषि क्या होती है? किसी वन प्रांत के पेड़ों और झाड़ियों को पहले काटा और जलाया जाता है, उसकी राख में ही फ़सल बो दी जाती है। जब वह ज़मीन अपनी उर्वरता खो देती है, तब ज़मीन का दूसरा टुकड़ा साफ़ किया जाता है और वहाँ भी यही किया जाता है। इसको कहते हैं स्थानांतरीय कृषि। गोंड लोग, तो आप देखिए जाति, ये चीज़ आपके समझने की है कि किस प्रकार से जातियाँ आती है।
तो गोड लोग जो है वो गोंडवाना नामक विशाल वन प्रदेश में रहते थे। वे स्थानांतरीय कृषि अर्थात जगह बदल बदल कर खेती करते थे। विशाल गोड जनजाति कई छोटे छोटे कुलों में भी बंटी हुई थी। प्रत्येक कुल का अपना राजा या राय होता था। जिस समय दिल्ली सुल्तानों की ताकत घट रही थी, उसी समय कुछ बड़े गोड राज्य छोटे रोज गोड सरदारों पर हावी होने लगे। अकबर के शासनकाल के एक इतिहास अकबरनामा में उल्लेखित है कि गढ़ कटंगा के गोड राज्य में सत्तर हज़ार गाँव थे। तो दिल्ली सुल्तान जो है, इनकी ताकत जब घट रही थी तो कुछ बड़े गोड राज्य छोटे गोड सरदारों पर हावी होने लगे थे। और अकबर के समय जो अकबरनामा लिखा जाता है तो गढ़ कटंगा के गोड राज्य में सत्तर हज़ार गाँव जो है उस समय मिलते हैं। इन राज्यों की प्रशासनिक व्यवस्था केंद्रीकृत हो रही थी, राज्य गढ़ों में विभाजित थे और हर गढ़ किसी खास गोड कुल के नियंत्रण में था। केंद्रीकृत व्यवस्था का क्या मतलब होता है? एक ही व्यक्ति के पास में धीरे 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 सत्ता हस्तांतरित होना। तो जो बड़ा मज़बूत जो होता था सरदार, वो दूसरे छोटे छोटे कई को जो गाँव है, कई छोटे छोटे राज्य उनको अपने अंदर समाहित कर लेता था। ये पुनः चौरासी गाँवों की इकाइयों में विभक्त होते थे, जिन्हें चौरासी कहा जाता था। चौरासी का उप विभाजन बरहतों में होता था, जो कि बारह बारह गाँवों को मिलाकर बनते थे। तो चौरासी गाँव में और चौरासी का उप विभाजन फिर बरहतों में, जो कि बारह बारह गाँवों को मिलाकर के बनते थे। बड़े राज्यों के उदय ने गोड़ समाज के चरित्र को बदल डाला। उनका मूलतः बराबरी वाला समाज धीरे धीरे असमान सामाजिक वर्गों में विभाजित हो गया। ब्राह्मण लोगों ने गोड़ राजाओं से अनुदान में भूमि प्राप्त की और अधिक प्रभावशाली बन गए। गोड़ सरदारों को अब राजपूतों के रूप में मान्यता प्राप्त करने की चाहत हुई। इसलिए गढ़ कटंगा के गोड़ राजा अमन दास ने संग्राम शाह की उपाधि धारण की। उनके पुत्र दलपत ने महोबा के चंदेल राजपूत राजा साल वाहन की पुत्री राजकुमारी दुर्गावती से विवाह किया। तो दलपत की मृत्यु कम उम्र में ही हो गई थी। रानी दुर्गावती बहुत योग्य थी। ये गौड़ रानी आपने सुना होगा, गौड़ रानी दुर्गावती। तो ये जब अकबर के समय यहाँ आक्रमण होगा गौड़ राज्य पे तो ये चित्र के अंदर ये गोंडवाना जो है वो बताया गया है। ये एमपी की तरफ़ इधर आपको मिलेगा, जहाँ ये देखिए ये नर्मदा नदी और इधर ये तापतीर, तो यहाँ ये गौड़ जो राज्य है ये था।
तो दलपत ने महोबा के चंदेल राजपूत राजा सालबाहन की पुत्री राजकुमारी दुर्गावती से विवाह किया। तो दुर्गावती जो थी मेनली किस घराने से थी? चंदेल राजपूत। दलपत की मृत्यु कम उम्र में होगी। रानी दुर्गावती बहुत योग्य थी और अपने पाँच साल के पुत्र वीर नारायण के नाम पर शासन की कमान संभाली। उसके समय में राज्य का और अधिक विस्तार हुआ। पंद्रह में आसिफ खान के नेतृत्व में मुगल सेनाओं ने गढ़ कटंगा पर हमला किया। रानी दुर्गावती ने उसका जमकर सामना किया, उसकी हार हुई और उसने समर्पण करने के बजाय मर जाना बेहतर समझा। उसका पुत्र भी तुरंत बाद लड़ता हुआ मारा गया। गढ़ कटंगा एक समृद्ध राज्य था। इसने हाथियों को पकड़ने और दूसरे राज्यों में उनका निर्यात करने के व्यापार में खासा धन कमाया। जब मुगलों ने गोंडों को हराया तो उन्होंने लूट में बेशकीमती सिक्के और हाथी बहुतायत में हथिया लिए। उन्होंने राज्य का एक भाग अपने कब्जे में ले किया और ले लिया और शेष वीर नारायण के चाचा चंद्र शाह को दे दिया। गढ़ कटंगा के पतन के बावजूद गोड़ राज्य कुछ समय तक चलता रहा, लेकिन वे काफ़ी कमज़ोर हो गए और बाद में अधिक शक्तिशाली बुंदेलों और मराठों के खिलाफ उनके संघर्ष असफल रहे। तो ये गोड़ के बारे में बताया गया है और अब अहोम अहोम लोग मौजूदा म्यांमार से आकर तेरहवीं सदी में ब्रह्मपुत्र घाटी में आ बसे। ये असम की तरफ़ वाला जो हिस्सा है, उन्होंने भूया, भूस्वामी लोगों की पुरानी राजनीतिक व्यवस्था का दमन करके नए राज्य की स्थापना की। सोलहवीं सदी के दौरान उन्होंने चुटियों 1523 की और कोच हाजो के राज्यों को अपने में मिला लिया। तो उन्होंने कई अन्य जनजातियों को भी अधीन कर लिया। अहोम ने एक बड़ा राज्य बनाया और उसके लिए 1530 के दशक में ही उतना पहले आग्नेय अस्त्रों का इस्तेमाल किया। 1530 के अंदर ही 1660 तक आते आते वे उच्च स्तरीय बारूद और तोपों का निर्माण करने में सक्षम हो गए थे। तो ये अहोमा के बारे में है कि म्यांमार से आकर के तेरहवीं शताब्दी में ब्रह्मपुत्र घाटी में आ बसे थे और उस समय इन्होंने जो भूस्वामी होते थे, उन लोगों की पुरानी राजनीतिक व्यवस्था का दमन करके नए राज्य की स्थापना की। ये जो कई आसपास के दूसरे राज्य थे, कोच हाजो, और ये इनको जो है अपने अधीन कर लेते हैं और इनको मिला लेते हैं। कई जनजातियाँ हैं, उनको भी अपने अधीन इन्होंने कर लिया।
आग्नेय अस्त्रों का उसी समय 1530 में इन्होंने इस्तेमाल कर लिया। 1660 तक आते आते ये बारूद और तोपें बनाने में सक्षम हो गए। लेकिन अहोम लोगों को दक्षिण पश्चिम के कई आक्रमणों का सामना करना पड़ा। सोलह में मीर जुमला के नेतृत्व में मुगलों ने अहोम राज्य पर हमला किया। बहादुरी से सामना करने के बावजूद अहोम लोगों की पराजय हुई, लेकिन उस क्षेत्र पर मुगलों का प्रत्यक्ष नियंत्रण ज़्यादा समय तक नहीं रह सका, क्योंकि ये अब काफ़ी दूर थे स्थान। अब मुगलों का जो साम्राज्य है वो आ, उनकी राजधानी वगैरह थी आगरा इस तरफ़, और अब वहाँ से कहाँ ये पूरा इतने दूर तक। तो यहाँ देखिएगा ये कोच, ये रहा, ये काचरी सर नागा जनजातिर, ये मेरी सर डफला सर, ये अहोम। अहोम राज्य बेगार पर निर्भर था। राज्य के लिए जिन लोगों से जबरन काम लिया जाता था वे पाइक कहलाते थे। पाइक। अहोम राज्य में एक जनगणना की गई थी। प्रत्येक गाँव को अपनी बारी आने पर निश्चित संख्या में पाइक भेजने होते थे। तो इसके लिए जनगणना के बाद सघन आबादी वाले इलाकों से कम आबादी वाले इलाकों में लोगों को स्थानांतरित किया जाता था और इस प्रकार अहोम कुल टूट गए। सत्रहवीं शताब्दी का पूर्वार्ध पूरा होते होते प्रशासन खासा केंद्रीकृत हो चुका था। लगभग सभी वयस्क पुरुष युद्ध के दौरान सेना में अपनी सेवाएँ प्रदान करते थे। दूसरे समय में बाँध, सिंचाई व्यवस्था इत्यादि के निर्माण या अन्य सार्वजनिक कार्यों में जुटे रहते थे। अहोम लोग चावल की खेती के नए तरीके भी अमल में लाए। अहोम समाज कुलों में विभाजित था, जिन्हें खेल कहा जाता है। वहाँ दस्तकारों की बहुत कम जातियाँ थी, इसलिए अहोम क्षेत्र में दस्तकार निकटवर्ती क्षेत्रों से आए थे। एक खेल के नियंत्रण में प्राय कई गाँव होते थे। किसानों को अपने ग्राम समुदाय के द्वारा ज़मीन दी जाती थी। समुदाय की सहमति के बगैर राजा तक इसे वापस नहीं ले सकता था। शुरुआत में अहोम लोग अपने जनजातीय देवताओं की उपासना करते थे, लेकिन सत्रहवीं सदी के पूर्वार्ध में ब्राह्मणों के प्रभाव में बढ़ोतरी हुई। मंदिरों और ब्राह्मणों को राजा के द्वारा भूमि अनुदान में दी गई। शिव सिंह के काल में सत्रह सौ में हिंदू धर्म वहाँ का प्रधान धर्म बन गया था। तो अभी कई बेसिक सी जानकारियाँ हैं, जैसे जो सभी वयस्क पुरुष है, युद्ध के दौरान सेना में अपनी सेवाएँ देते थे। बाकी समय में वे बाँध, सिंचाई व्यवस्था जैसे कार्य करते थे, सार्वजनिक निर्माण के कार्य। अहोम जो है, जो खेती थी चावल की, उसमें भी कई नई तरीके लेकर के आए। ये किसमें विभाजित था? अहोम समाज कुलों में विभाजित था, जिनको खेल कहा जाता था। अब कुल में विभाजित था, जिनको खेल कहते थे। अभी कितना एक अच्छा प्रश्न बनता है ये कि खेल अहोम समाज में क्या था? तो जो कुल का विभाजन था, उसी को खेल कहते थे।
तो ये धीरे धीरे समाज के अंदर किस तरह से परिवर्तन होता है व्यवस्था में। अहोम समाज एक अत्यंत परिष्कृत समाज था। कवियों और विद्वानों को अनुदान में ज़मीन दी जाती थी। नाट्यक्रम को प्रोत्साहन दिया जाता था। संस्कृत की महत्वपूर्ण कृतियों का स्थानीय भाषा में अनुवाद किया गया। बुरंजी नामक ऐतिहासिक कृतियों को पहले अहोम भाषा में और फिर असमिया में लिखा गया था। तो बुर्जी नामक जो एक ऐतिहासिक कृत्य है, इसको पहले अहोम भाषा में और फिर असमिया के अंदर लिखा गया। तो निष्कर्ष क्या है कि जिस युग की हम चर्चा करते हैं, उस युग के दौरान उपमहाद्वीप में काफ़ी सामाजिक परिवर्तन होते हैं। वर्ण आधारित समाज और जनजातीय लोग एक दूसरे के साथ लगातार संपर्क में आते रहे। इस आदान प्रदान ने दोनों तरह के समाजों में अनुकूलन और बदलाव की प्रक्रिया चलाई। बहुत सी विभिन्न प्रकार की जनजातियाँ थी और उन्होंने विभिन्न प्रकार की जीविकाएँ अपनाई। कालांतर में उनमें से कई जाति आधारित समाज में शामिल हो गई, लेकिन कईयों ने जाति व्यवस्था और सनातनी हिंदू धर्म दोनों को ही नकार दिया। कुछ जनजातियों ने सुसंगठित प्रशासनिक व्यवस्था वाले विस्तृत राज्यों की स्थापना की। इस तरह वे राजनीतिक रूप से ताकतवर हो गए। इसे उन्होंने बृहत्तर और अधिक जटिल राज्यों और साम्राज्यों के साथ संघर्ष की स्थिति में ला खड़ा किया। तो कितनी अच्छी अच्छी बातें हैं कि जनजातियों में किस तरह से बदलाव होते हैं, उनकी सामाजिक व्यवस्था में, उनकी आर्थिक व्यवस्था में, उनकी राजनीतिक व्यवस्था में। कई जनजातियाँ जो इतनी मज़बूत थी वो जो है क्या बन गए, सम, रा, राजा तक तक जो है कई बन जाते हैं, बहुत बड़े क्षेत्रों पे उनका अधिकार हो जाता है। मुगलों के समय में देख लीजिए अहोमों का उनके साथ संघर्ष होता है। पंजाब वाला जो क्षेत्र था, इधर इतनी मज़बूत जनजातियाँ थी, गोड जनजाति थी। तो कई जनजातियों ने जो है धीरे धीरे अपना साम्राज्य इतना फैला लिया कि राजा के रूप में और एक विशाल प्रजा के रूप में उनका साम्राज्य हो गया, एक बहुत बड़े भूभाग के मालिक हो गए। कुछ ने सनातन धर्म की जो चीज़ें थी उनको, कुछ जनजातियों ने उनको अपना लिया, कुछ ने नहीं अपनाया। अपने एटलस में मंगोलिया ढूंढिए। इतिहास में सबसे प्रसिद्ध पशुचारी और शिकारी संग्राहक जनजाति मंगोलों की थी। वे मध्य एशिया के घास के मैदानों और थोड़ा उत्तर की ओर के वन प्रांतों में बसे हुए थे। 1206 में चंगेज खान ने मंगोल और तुर्की जनजातियों में एकता पैदा करके उनके एक शक्तिशाली सैन्य बल में बदल डाला। तो ये चंगेज खान जो था, इसने मंगोल और तुर्की जनजातियों में एकता पैदा करके एक शक्तिशाली सैन्य बल में बदल डाला। अपनी मृत्यु के समय वह एक सुविस्तृत प्रदेश का शासक था।
उसके उत्तराधिकारियों ने एक विशाल साम्राज्य खड़ा किया। अलग अलग समय में इसके अंतर्गत रूस, पूर्वी यूरोप, चीन और मध्य पूर्व का खासा बड़ा हिस्सा शामिल था। मंगोलों के पास सुसंगठित सैन्य और प्रशासनिक व्यवस्थाएँ थी। ये विभिन्न जाति और धार्मिक समूह के समर्थन पर आधारित थी। तो अलग अलग जो जातियाँ थी, उनको चंगेज खान ने एक साथ मिलाया, एक शक्तिशाली सेना के रूप में बदल दिया उनको। तो जो जनजाति होती है, वो वीर तो होती है। आप मंगोलों के आक्रमण देखिए, अलाउद्दीन के समय कितने मंगोलों के आक्रमण होते हैं दिल्ली पर। तो हमेशा ये आक्रमण के लिए तैयार रहते थे। और इनका खुद का भी जो भूभाग था, जैसे चंगेज खान का इतिहास तो मैंने पहले भी एक वीडियो में काफ़ी चंगेज खान के बारे में चीज़ें बताई है। तो मंगोलों के पास एक पूरी सुसंगठित सेना होती थी, पूरी प्रशासनिक व्यवस्था थी। और विभिन्न जाति और धार्मिक समूह के समर्थन पर तो इतनी बड़ी सेना बनाने के लिए भी एक इस तरीके से था कि चाहे जाति के आधार पर हो, चाहे धार्मिकता के आधार पर हो, उन सबको एक करके और एक विशाल सेना का निर्माण होता था। तो ये वाला जो है आपका चैप्टर हो गया, इसमें कुछ बेसिक सी चीज़ें हैं। अब जैसे ये इस तरह की चीज़ें हैं कि टांडा क्या होता है, सरमी कुल, शिव सिंह, दुर्गावती, इधरे मिलान करना है, चौरासी, कारवा, कटकटंगा, अहोम राज्य, पाइक तो जो हमने पढ़ा है इसमें तो ये वाला चैप्टर जो है आपका हो गया। नेक्स्ट चैप्टर के अंदर आगे और हम दूसरा टॉपिक पढ़ेंगे। तो ये आपके समझने के लिए और उस फैक्ट अगर देखेंगे तो आप पूरे चैप्टर में आ, मुश्किल से पंद्रह फैक्ट निकलेंगे। पंद्रह सोलह फैक्ट निकलेंगे इससे ज़्यादा फैक्ट नहीं निकलेंगे। तो वैसे यही पंद्रह सोलह फैक्ट एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ़ व्यू से ज़रूरी है और आपके खुद के लिए जो ज़रूरी है वो समझने के लिए कि देखिए किस प्रकार से जाति व्यवस्था आती है। मतलब आज जैसे लोग करते हैं कि हमारी जाति से हैं, ये हमारी जाति है, लेकिन ये जातियों का निर्माण कैसे हुआ? कुछ जातियाँ जैसे जिनका जो व्यवसाय था, जिन लोगों ने किसी व्यवसाय को अपना अपनाया था, वो व्यवसाय ही उनकी क्या बना दी गई? जाति बना दी गई। कुछ लोगों को कैसे जाति में शामिल किया गया, कुछ को कैसे शामिल किया गया? तो इस प्रकार से ये जातियों का निर्माण होता है। तो इस वीडियो में इतना ही तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।